Hello friends, botany student YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सट्रैक्शन ऑफ ऑयल्स, कि हम जो है oil को कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं डिफरेंट क्रॉप से, जैसे कि Groundnut हो गया, सोयाबीन हो गया, मस्टर्ड हो गया, तो उससे हम oil को कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो oil extraction जो है आइदर बाय mechanical extraction हो सकती है और by solvent extraction. Mechanical extraction में हम जो oil को रिमूव करेंगे क्रशिंग और pressing से। ये मेथड बड़ा स्लो है, लेस एक्सपेंसिव है और प्रोड्यूस लेस यील्ड, इसमें हमें कम यील्ड प्राप्त होगी। It is done by cold pressed और कोल्ड एक्सपेलर्स, कोल्ड प्रेसर और कोल्ड एक्सपेलर्स कर सकते हैं हम इसमें यूज़, या फिर स्क्रू प्रेसर जिसको बोलते हैं घानी। घानी जो है पावर्ड मोटर होती है और पेस्टल होती है, ठीक है, इसको भी यूज़ करते हैं। इंडिया में जो है घानी जो है वो मेनली हम यूज़ करते हैं जब हमें, हमें मस्टर्ड की जो है मतलब कि हमें सरसों का तेल निकालना हो तो हम घानी को यूज़ करते हैं इंडिया में, ठीक है। Solvent extraction on the other hand is quicker, costly and produce high yield. Solvent extraction जो है वो क्विक होती है पर उसकी हाई यील्ड होती है, ठीक है, कॉस्टली भी होती है। और solvent is use to leach out the oil, एक सॉल्वेंट को यूज़ करेंगे लीच आउट करने के लिए oil को। Groundnut oil extraction can be grouped into three stages on the base of mechanical pressing technique. उसके बाद इसमें हमने इसको तीन, तीन टेक्निक में बांटा हुआ है, seed preparation, pressing, crude oil refining. पहले हम सीड की preparation करेंगे, उसको प्रेस करेंगे और उसकी crude oil refining करेंगे। The seeds are thoroughly clean from sand, star plant etcetera. The seed are broken into reduce their size. Seed को हम जो है वो ब्रोकन करेंगे Groundnut के सीड को, पहले हम उसको मतलब सैंड में से निकालेंगे, फिर उसको ब्रोकन करेंगे, स्मॉल साइज का करेंगे, and then kept hot ninety to ninety five degree तक हम उसको हॉट करेंगे, ठीक है, for thirty to sixty minute तक, to modify their moisture contact, उसके मॉइस्चर कॉन्टैक्ट को मॉडिफाई करने के लिए। The prepare seed are passed on screw pressing machine, उसको हम स्क्रू pressing मशीन से पास करेंगे। The crude oil so obtained is clarify in settling tank. अब जो हमारा crude, crude oil है वो क्लेरिफाई करेंगे हम उसको सेटलिंग टैंक में, and then press through filter paper, and then उसको हम फिल्टर पेपर से पास करेंगे, ठीक है, प्रेस करेंगे फिल्टर पेपर से। This filter crude oil is pump to refine where it pass through three stages. अब उसको फिर से तीन स्टेजेस से निकलना पड़ेगा, ठीक है। पहला है neutralization, दूसरा है bleaching और थर्ड वन इज deodorization, ठीक है।
The oil is treating with caustic soda, उसको जो है कैस्टिक सोडा के साथ हम ट्रीट करेंगे, which react with unwanted free fatty acid, F F A. ये फुल फॉर्म जो है एग्जाम में आती है, F F A, ठीक है। F F A है free fatty acid. Oil को जो है हम कॉस्टिक सोडा के साथ ट्रीट करेंगे ताकि हमारी जो free fatty acid है उसको रिमूव कर दें। Turning them into soap and soap is separated from oil. उसको जो है टर्न कर देंगे सोप में और सोप को जो है सेपरेट कर देंगे oil से, इसको बोलेंगे saponification. The oil is washed with water, then for bleaching it is pump to bleacher for mixing with bleaching. उसको फिर हम जो है bleaching करने के लिए भेज देंगे डाई एटमोस अर्थ में, मतलब कि ये bleaching करने के लिए डाई एटमोस अर्थ में भेजेंगे उसको to improve the colour of oil, जहाँ पे उसको प्रेशर के साथ जो है उसका कलर जो है वो चेंज होगा, ठीक है। Improve the colour of oil by the process of evaporization for deodorization. The oil is heated under a vacuum to about 480 degree Fahrenheit. 480 Fahrenheit तक जो है हम उसको वैक्यूम में हीट करेंगे। Steam bubbles remove the remaining F F A and impurities. Bubbles के साथ जो है हमारी F F A और इम्प्योरिटीज रिमूव हो जाएंगी। Groundnut oil is available in market in refined and filter form. Groundnut का oil हमें मार्केट में रिफाइंड और फिल्टर फॉर्म में अवेलेबल होगा। Filtered oil are nutritionally superior. They may contain toxic compound if filtration process is not of high quality. अगर वो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस हाई क्वालिटी की नहीं हुई तो उसमें इम्प्योरिटीज भी हो सकती हैं। That is why so oil should be taken from reputable brand. इसलिए हमें oil जो है अच्छी ब्रांड से लेना चाहिए। Groundnut oil is golden yellow in colour. It is non drying vegetable oil. The main fatty acid present in the oil are oleic acid, linolenic acid, palmitic acid and little amount of stearic acid. Arachidic acid along with phosphorus, vitamin like thiamine, riboflavin and niacin. ठीक है, इसी के साथ हमारा ये important topic extraction of oil जो है कंप्लीट होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.